नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि अबिक्सिम टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, अबिक्सिम टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और अबिक्सिम टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि अबिक्सिम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अबिक्सिम टैबलेट एक सेफिलोस्पोरिंस ड्रग क्लास की एक एंटिबायोटिक दवा है जिसका उपयोग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर डॉक्तर अबिक्सिम टैबलेट को लेने की सला इसके अलावा त्वचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, त्वचा पर कोई घाव होने पर, या त्वचा पर कोई इनफेक्शन होने पर भी डॉक्तर अबिक्सिन टेबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Abixim Tablet को लेने की सलाह दे सकता है, इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है, जिनमें आपका डॉक्टर आपको Abixim Tablet को लेने की सलाह दे सकता है. Abixim एक brand name है, Abixim Tablet के अंदर salt composition से fixim होता है, Abixim Tablet 100 mg वद 200 mg की strength में available है, side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Abixim Tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Abixim Tablet की वज़े से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं, जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्त हो सकते हैं, अब हम discuss करेंगे की Abixim Tablet को कैसे लेना recommended होता है, Abixim Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर अबिक्सिन 200 mg टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, और 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर डोज को शरीर के वजन के हिसाब से 8 mg पर किलोग्राम पर दे के हिसाब से डोज को 12 समान भागों में बाठ कर लेने की सलाह देते हैं, अबिक्सिन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और इंफेक्शन की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको अबिक्सिन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, अबिक्सिन टैबलेट एक डिस्पसिबल टैबलेट है, जो पानी में डालने के बाद अपने आप घुल जाती है, इसलिए अबिक्सिन टैबलेट को एक गिलास में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें डाल कर भी लिया जा सकता है, दोस्तों अगर इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है, इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए, जब जरुरत हो, बार बार या बिना जरुरत के अंटिबायोटिक दवाओं को लेने से अंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिती में infection को ठीक करने के लिए आपके doctor को दूसरी antibiotic दवा देनी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को liver या kidney की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में doctor को बताना चाहिए क्योंकि liver और kidney की बिमारी से फीरित व्यक्तियों में abixim tablet की dose घटानी पढ़ सकती है वैसे abixim tablet pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी abixim tablet का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को abixim tablet को लेने की सला दे सकते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका abixim tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं